दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको मिलवाने वाले हैं IPL 2022 में खेल रहे गुज्राइ टाइटन्स के टीम के प्लेयर की ब्यूटिफुल वाइफ और गल्फेंड से क्या आपको पता है आखर इनकी गल्फेंड और वाइफ कौन है नहीं पता तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा अगर आपकी फेवरेट टीम गुज्राइ टाइटन्स है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देजेगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं नमबर वन हर्दिक पांडिया, टीम के कैप्टेन हर्दिक पांडिया ने 2020 में डांसर और एक्ट्रेस नताशा स्टैनकोविक से शादी की और इनका एक बेटा भी है जिनका नाम अगस्तिया पांडिया है नमबर टू विजे शंकर, ओल राउंडर विजे शंकर मैरिड है इन्होंने अपनी लॉंग टाइम गल्फेंड वेशाली विश्वेश वरन से 2021 में शादी की नमबर थ्री मोहमद शमी, बहतरीन बॉलर मोहमद शमी ने मुरादाबाद उत्तर परदेश में हसीन जहां से 2014 में शादी की जो की एक एक्ट्रेस है लेकिन ये शादी नहीं टिक पाई और फिलहाल दोनों अलग रहते हैं और इन दोनों की एक बेटी भी है नमबर फॉर रिधिमन शाँ, विकिट कीपर और बैट्समन रिधिमन शाँ ने 2011 में रोमी शाँ से शादी की और 2013 में दोनों की एक बेटी हुई जिसका नाम इन्होंने अनवी शाँ रखा और 2020 में इनका एक बेटा हुआ जिसका नाम इन्होंने अनवे शाँ रखा नमबर फाइफ राहूल तेवेतिया और रांडर राहूल तेवेतिया मैरिड है इन्होंने 2021 में रीधी पन्नू से शादी की जैसा कि आप इनकी वाइफ को देख सकते हैं नमबर शिक्स वरुन अरुन बॉलर वरुन अरुन ने 2016 में अपनी चाइल्ड हुड फ्रेंड रागनी सिंग से शादी की है नमबर 7 मैथ्यू विड विकेट कीपर और बैट्शमन मैथ्यू ने जूलिया बैरी से शादी की और दोनों एक दूसरे को 2003 से डेट कर रहे थे और 10 साल डेट करने के बाद 2013 में दोनों ने शादी की और इनकी दो बेटी भी है नमबर 8 जैन्त यादव बॉलर जैन्त यादव ने 2019 में अपनी चैल्डूड फ्रेंड दीशा चावला से इंगेजमेंट की और दोनों ने 2021 में फेरे ले लिए नमबर 9 लॉकी फर्गुशन न्यूजिलेंड के फास्ट बॉलर लॉकी एन्मेरिड है लेकिन इनकी गल्फ्रेंड है जिनका नाम कैट हॉक है और ये दोनों 2018 से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और लिविन में रहते हैं नमबर 10 सुभमन गिल दोस्तों इंटेनेट पर ऐसे कुछ रूमर है कि सचिन तैंदुलकर की बेटी सारा तैंदुलकर सुभमन गिल की गल्फ्रेंड है और हर्दिक पांडिया अकसा सारा तैंदुलकर को लेकर सुभमन को टीज करते रहते हैं आपको क्या लगता है क्या सच अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो इस वीडियो कर देना लाइक अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना